Hello everyone, welcome back to the Rana Academy. So देखिए, आप ऑलरेडी जानते हैं Refraction of Light हमने ऑलरेडी स्टडी किया हुआ है और आज के लेक्चर के अंदर हम इसके जो Previous Year Question है वो डिस्कस करना शुरू करेंगे। और हाँ, ऊपर जितने भी चैनल और जो पेजेस दिए गए हैं उनके लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं, तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। सो देखिए बेटा, शुरुआत करनी है हमने वन मार्क क्वेश्चंस के साथ। तो सबसे पहला क्वेश्चन है कि name one factor that affects the lateral displacement of light as it passes through a rectangular glass slab. देखिए, सिर्फ आपके रेफरेंस के लिए मैं आपको बता रहा हूं कि ये लेटरल डिस्प्लेसमेंट बेसिकली मतलब क्या होता है। तो देखिए, ये हमारा हो गया ग्लास स्लैब। अब बात सिर्फ इतनी है कि जब कभी भी एक ray of light glass slab के ऊपर फॉल करती है तो ये आपकी इंसिडेंट रे है। तो सबसे पहले क्योंकि लाइट आपकी एंटर कर रही है from rarer to denser medium, इसी वजह से जाना तो उसको इस पाथ पे था, तो ये क्या है, ओरिजिनल पाथ है मेरे इंसिडेंट रे की, लेकिन एक्चुअलिटी के अंदर ये बेंड करता है टुवर्ड्स द नॉर्मल। कॉज किस वजह से ऐसा होता है, वो है change in the speed of light when it enters from one medium to another medium. लेकिन जैसे वो एंटर करता है और जैसे ही वो ग्लास से बाहर मतलब डेंसर से रेयरर जाता है तो bend away from the normal होने की वजह से फाइनली ये जो आप रे देख रहे हो इसको बोलते हैं एमर्जेंट रे। एमर्जेंट रे और जो ओरिजिनल डायरेक्शन है इंसिडेंट रे की, वो दोनों की जो डायरेक्शन है वो सेम होती है। मतलब ये जो एमर्जेंट रे है और ये जो इंसिडेंट रे है, they are parallel to one another. और उसके बाद ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि इसका जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है और इसका जो एंगल ऑफ इमरजेंस है वो दोनों एक दूसरे के बराबर होते हैं। तो ये जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस मिलता है इन दोनों के बीच का, किनके बीच का, emergent ray and the direction of the incident ray, इन दोनों के बीच में जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है इसको हम कहते हैं दैट इज लेटरल डिस्प्लेसमेंट। तो पहले तो आपको पता होना चाहिए कि लेटरल डिस्प्लेसमेंट हम कहते किसको हैं। अब ये जो लेटरल डिस्प्लेसमेंट है ये एक्चुअली डिपेंड करता है आपके एंगल ऑफ इंसिडेंस के ऊपर। अगर एंगल ऑफ इंसिडेंस बढ़ा दिया जाए तो लेटरल डिस्प्लेसमेंट में भी इंक्रीज आता है। उसके बाद ये एक्चुअली आपका डिपेंड करता है, ये जो आपका ग्लास स्लैब है ना, इस ग्ला-, ग्लास स्लैब के ये जो थिकनेस है, ये थिकनेस पे भी डिपेंड करता है आपका, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे डिपेंड करता है, ये डिपेंड करता है वेवलेंथ ऑफ लाइट के ऊपर। तो ऐसे कई सारे फैक्टर्स हैं जिस पे ये लेटरल डिस्प्लेसमेंट आपका डिपेंड करता है। अब इसके ऊपर मैंने प्रॉपर वीडियो डाली हुई है जिसके अंदर आपको मैंने प्रॉपरली एक्सप्लेन किया हुआ है कैसे और क्यों ये इन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है।
तो अभी के लिए क्योंकि वन मार्क का है, उन्होंने बोला कि state one factor that affects the lateral displacement of light, तो इसका आंसर हमने यहाँ पे दे दिया है, द एंगल ऑफ इंसिडेंस, ठीक है, द एंगल ऑफ इंसिडेंस। तो आप भी एक फैक्टर यहाँ पे लिख देना और वन मार्क हो जाएँगे। देखिए अब हमने बात करनी है क्वेश्चन नंबर टू की। कहता है does the depth of a tank of water appears to change और remain the same when viewed normally from above. देखिए मैं आपको सिंपल सी बात आपको बता देता हूँ। अगर आप अलग-अलग बुक्स में या अलग-अलग जगहों पे इसको चीज़ को स्टडी करते हो तो सबने अपने ही कॉन्सेप्ट के हिसाब से इसका आंसर दिया हुआ है। कई कहते हैं कि इस डेप्थ ऑफ द टैंक में कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, कोई कहता है नहीं यार थोड़ा सा शैलो नजर आएगा। मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये कहता है कि कोई भी फर्क नहीं पड़ना चाहिए। उसका रीजन बहुत सिंपल है। जैसे मान लो अगर ये टैंक है हमारे पास, ठीक है, और यहाँ पे मान लेते हैं कि ये मेरा हो गया पानी। आप अच्छी तरह जानते हो कि अगर कोई भी ऑब्जेक्ट अगर डेंसर मीडियम में हो तो, है ना, और यहाँ से अगर रे ऑफ लाइट जाती है तो पहले तो बिना किसी डेविएशन के वो आर पार चले जाता है। अ, लेकिन अगर मैं साइड से इसका व्यू पॉइंट लूँ, ठीक है, तो क्या होगा कि रे ऑफ लाइट यहाँ एंटर करेगी और डेंसर से रेयर जाने की वजह से bend away from the normal होगा। एंड ये जो पॉइंट है यहाँ ओ की जगह पे ये ओ डैश पे हमें नजर आएगा। What I am trying to say that कि there is a shift in the position of the object. लेकिन ये सिर्फ तभी पॉसिबल है अगर आपका जो व्यू पॉइंट है वो थोड़ा साइड से है। अगर आपका व्यू पॉइंट एग्जैक्टली ऊपर से है, मतलब एग्जैक्टली यहां से है आपका, तो क्योंकि लाइट के अंदर कोई भी डेविएशन नहीं आती पाथ में, इस वजह से हमारा जो टैंक है उसका जो डेप्थ है वो उतने का उतना ही दिखाई देगा, उसमें कोई भी डेप्थ में डिक्रीज नजर नहीं आता। तो मेरा point of view, point of view ये कहता है, उसके अकॉर्डिंगली इसका आंसर भी मैंने यहाँ लिखा है कि no, when the depth of a tank of water is viewed normally, no refraction take place and therefore the depth of the tank remains the same. अब हम बात करते हैं थर्ड की। How does the speed of light in glass change on increase the wavelength of light? मैं आपको एक बहुत सिंपल सा एक फॉर्मूला देता हूं। बात यह है कि speed of light is equal to F lambda. मैं आपको क्लियर कर दूं कि ये जो v है ये है मेरी स्पीड ऑफ लाइट, ठीक है, ये मेरी स्पीड ऑफ लाइट है। ये जो f आप देख रहे हो ये मेरी फ्रीक्वेंसी है और ये जो आप देख रहे हो ये है आपका वेवलेंथ, वेवलेंथ है आपका। यूनिट्स की बात करें तो ये मीटर में होता है, ये आपका हर्ट्ज है, ठीक है। कई लोग इसको सेकंड इनवर्स भी बोल देते हैं, चल जाएगा। और ये जो आप देख रहे हो ये है मीटर पर सेकंड, इसका यूनिट जो होता है मीटर पर सेकंड होता है। अब बात सिर्फ इतनी है कि जब एक लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में एंटर करता है तो इन तीनों में से जो चेंज आता है वो आता है स्पीड ऑफ लाइट में। यही देखने को मिला है कि अगर रेयरर से डेंसर जाएगा तो स्पीड ऑफ लाइट जो है वो आपकी कम हो जाती है, और क्योंकि स्पीड ऑफ लाइट आपकी कम हो जाएगी इस वजह से अब हमारे मन में आता है कि फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ में क्या चेंज आएगा। तो मैं एक बात अच्छे से क्लियर कर दूं, फ्रीक्वेंसी के ऐसा हमारे पास टर्म है जो कभी भी चेंज नहीं होता when it travels from one medium to another medium. और उसका रीजन ये है क्योंकि फ्रीक्वेंसी जो है, पहले फ्रीक्वेंसी को समझो, फ्रीक्वेंसी क्या बोलती है? फ्रीक्वेंसी बोलती है the number of wave produced in one second. और ये बात सिर्फ सोर्स पे डिपेंडेंट है, सोर्स पे जो लाइट को प्रोड्यूस कर रहा है। तो क्योंकि सोर्स में कोई चेंज नहीं आ रहा तो फ्रीक्वेंसी में कोई भी चेंज नहीं आएगा अगर वो रे ऑफ लाइट आपकी एक मीडियम से दूसरे मीडियम में एंटर कर रही है। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए हमारे पास क्या रह गया, हमारे पास ये रह गया कि v directly proportional to wavelength है। मतलब ये कि अगर स्पीड में डिक्रीज आएगा तो वेवलेंथ भी कम हो जाएगी, और स्पीड अगर इंक्रीज हो जाएगी तो वेवलेंथ भी बढ़ जाएगी। तो अब ये पूछ रहा है कि how does the speed of light in glass changes on increasing the wavelength of light. तो अगर वेवलेंथ ऑफ लाइट को आप बढ़ाओगे तो ऑटोमेटिकली स्पीड भी बढ़ जाएगी, बात खत्म। और इस तरीके से आपने इसका आंसर देना था, क्योंकि वन मार्क का है तो आंसर कैसे देना था, तो ये तरीका है सिंपल, आप लिख के भी बता सकते हो। मुझे सिर्फ ये था कि आपको मैं अच्छे से एक्सप्लेन कर दूं कि एक्चुअलिटी के अंदर स्पीड और वेवलेंथ आपस में कैसे रिलेट और क्यों ऐसा रिलेट करते हैं। अब हम बात करेंगे टू मार्क के क्वेश्चंस की, ठीक है। देखिए सबसे पहले वो पूछता है कि why is the ratio of the speed of light of wavelength 4000 angstrom and 8000 angstrom in vacuum is one is to one. 2018 में आया हुआ है, देख सकते हो आप। देखिए एक बात आपको मैं पहले अच्छे से बहुत क्लियर कर दूं, बात यह है कि अगर कोई रे ऑफ लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाता है तब स्पीड में आती है फर्क, लेकिन अगर किसी पर्टिकुलर मीडियम के अंदर मैं देखूं तो जो लाइट है उसके हर एक कलर की जो स्पीड है वो एक जैसी होती है। What I am trying to say that कि अगर एक रे ऑफ लाइट, जैसे कि व्हाइट लाइट की अगर बात कर रहे हो, वैक्यूम के अंदर ट्रेवल करती है तो उस वाइट लाइट के अंदर के सातों कलर जितने भी हमारे कलर्स दिख रहे हैं उन सभी की स्पीड एक जैसी होती है। लेकिन जब वो वाइट लाइट किसी दूसरे मीडियम में एंटर करता है तो उस कंडीशन में क्योंकि हर कलर का अपना एक वेवलेंथ है और वेवलेंथ उस मीडियम के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के ऊपर डिपेंड करता है, मीडियम के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे डिपेंड करता है। इस वजह से जब एक वाइट लाइट को हम किसी मीडियम से पास करते हैं तब जाकर हर एक कलर अपने different different angle of refraction से अपना बेंड करता है। तो जब तक एक पर्टिकुलर मीडियम की बात कर रहे हो, मीडियम में कोई चेंज नहीं आ रहा, तो हर एक कलर का जो स्पीड है वो सेम रहेगा। इसी वजह से पहले वाले पार्ट में, क्योंकि मानता हूं कि वेवलेंथ, ये जो आप वेवलेंथ देख रहे हो ना, ये है ब्लू विबग्योर, वॉयलेट का ये है आपका विबग्योर का, और ये जो है रेड का है वेवलेंथ। बट क्योंकि वैक्यूम की बात हो रही है, सेम मीडियम की बात हो रही है, तो हर एक का स्पीड एक जैसा होगा, इसलिए जब इनके रेशियो देखेंगे तो one is to one ratio आ जाती है। Which of the above wavelength have has the higher frequency? Uh, देखो एक सिंपल सी बात अभी बताया था कि यार देखो हमारे पास v is equal to F lambda होता है। एक पर्टिकुलर मीडियम के अंदर स्पीड होती है सबकी कांस्टेंट, तो इसका मतलब हुआ wavelength is equal to constant divide by frequency. Equal और कांस्टेंट को हटा दिया जाए तो ये निशान आपका बन जाता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनलिटी का। मतलब वैसे तो अगर मैं इसको सही तरह पढ़ूं तो ये बोलूंगा कि wavelength is inversely proportional to frequency, तो मतलब जिसकी वेवलेंथ ज़्यादा है उसकी फ्रीक्वेंसी कम है और जिसकी वेवलेंथ कम है उसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है। तो अब वो कह रहा है कि which of the above wavelength has a higher frequency, answer will be 4000 angstrom, क्योंकि वेवलेंथ की वैल्यू कम है तो ऑटोमेटिकली फ्रीक्वेंसी की वैल्यू इसकी ज़्यादा होगी। तो थोड़ा सा लॉजिकली सोचकर फिर क्वेश्चन के आंसर देने हैं, ऐसे नहीं कि कुछ भी आंसर दे जा रहे हो, ठीक है। तो ये है बेटा, इसका मैंने प्रॉपर यहाँ पे आंसर दिया हुआ है, एक बार अच्छे से इसको रीड करें, आपको हर एक बात अच्छी तरह समझ में आ जाएगी, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं कि how is the refractive index of the medium related to the real and the apparent depth. तो हमने ये पढ़ा हुआ है कि जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है हमारा, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है वो होता है real depth upon apparent depth, real depth upon, ठीक है, अपेरेंट डेप्थ, ये हमारे पास फॉर्मूला हो गया। वेलोसिटी ऑफ लाइट इन, अच्छा ये यार बड़ा इजी है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जैसे refractive index of a medium अगर मैं निकाल रहा हूँ तो मतलब है कि ऑटोमेटिकली वो विद रिस्पेक्ट टू एयर ही है। तो जो ऊपर होता है ये वाला एयर, वो ऊपर न्यूमरेटर में लिखा जाता है, मतलब speed of light in air, speed of light in air, और डिनोमिनेटर में आ जाएगा speed of light in medium. लीजिए, ठीक है जी। तो <laughs> सिंपल है, समझ में आ जाएगा किस तरीके से करना, बहुत सिंपल है, आराम से आंसर दे सकते हो आप, ठीक है। बाकी मैंने प्रॉपरली यहाँ पे आपको लिख के दे दिया है, पहले पार्ट का आंसर है, उसके बाद ये आपका दूसरा पार्ट है, एक बार आप अच्छे से रीड कर लीजिए, आंसर वही है जो मैंने आपको बताया है, और दो बार आया हुआ देखो 2017 और 11 के अंदर। अब बात करते हैं ये कहते हैं draw a ray diagram to show the refraction of a monochromatic. देखो मोनो का मतलब क्या होता है, ये जो मोनो देख रहे हो, मोनो का मतलब होता है सिंगल, पहले तो this is called as single, और क्रोमेटिक जो होता है उसका मतलब होता है कलर। तो सिंगल कलर ऑफ लाइट है through a prism when it suffers a minimum deviation. देखिए जब भी हम मिनिमम डेविएशन के बारे में बात करते हैं तो इसमें दो तीन चीजें ध्यान रखनी होती है। पहली बात तो ये कि तुम्हारा प्रिज्म के केस में तुम्हारा जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है वो एंगल ऑफ इमरजेंस के बराबर होना चाहिए, ये पहला पॉइंट है। दूसरा पॉइंट ये है कि तुम्हारा जो आर वन है angle of refraction for the first phase and angle of refraction with the second phase, वो हमारा जो प्रिज्म के साथ जो होता है वो हमारा इक्वल होना चाहिए। एंड तीसरा most important thing is that कि जब कभी भी आप एक इसको ड्रॉ करोगे, एक बात का ध्यान रखना है कि जो रिफ्रैक्टेड रे होती है वो बेस के बिल्कुल पैरेलल होना चाहिए, और अगर ये सब हो रहा है तो समझ आइए कि हमें एंगल ऑफ मिनिमम डेविएशन ही मिलेगा, ठीक है। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए ये आपका यहाँ पे ड्रॉ किया हुआ है। अब इसमें देखो सिंपल सी बात है, ट्रायंगल को ड्रॉ करना है सबसे पहले, और एक रे ऑफ लाइट ऐसे इंसिडेंट की है, ये नॉर्मल क्रिएट किया हुआ है, ये इसके साथ नॉर्मल क्रिएट किया हुआ है। ये देखिए ये जो आपका रिफ्रैक्टेड रे है ये बेस के पैरेलल है, और फिर ये इमरजेंट रे है। ई आई के बराबर होना चाहिए, जो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, ठीक है। और दूसरी सबसे बड़ी बात, यहाँ पे ये डेल मिनिमम ऑटोमेटिकली आपको लिखना होगा। क्यों डेल मिनिमम? क्योंकि आई ई के बराबर है, तो आर वन are to के ऑटोमेटिकली बराबर होगा, और दैट इज योर ड्राइंग, ये आपने इसको बनाना है। बात करते हैं state the dependence of angle of deviation on the refractive index of the material of the medium and on the wavelength of light.
तो पहली बात तो ये देखने को मिली है कि यार जितना ज़्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है उतना ज़्यादा रे ऑफ लाइट अपने पास से बेंड कर जाती है, जिसकी वजह से एंगल ऑफ डेविएशन उतना ही ज़्यादा होता है। पहली बात तो ये, तो मतलब ये हो गया कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इंक्रीज करने से मेरा एंगल ऑफ डेविएशन भी इंक्रीज होगा। लेकिन जब हम बात करते हैं वेवलेंथ ऑफ लाइट की, तो वेवलेंथ ऑफ लाइट और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ये दोनों इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, हमेशा याद रखें। और क्योंकि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है जिसकी वजह से जो वेवलेंथ है आपकी, तो अगर आपकी वेवलेंथ इंक्रीज होगी तो एंगल ऑफ डेविएशन आपका डिक्रीज होगा, ये बात ध्यान रखें। बाकी यहाँ पे मैंने ऑलरेडी, अ, लिखा हुआ है, जस्ट एक बार अच्छा सा रीड दे इसको, आपको समझ में आएगा क्या करना है। ओके, अब हम बात करते हैं न्यूमेरिकल की। छोटा सा न्यूमेरिकल है, टू मार्क का है, कोई इतना बड़ा नहीं है। कहता है the speed of light in glass is two into ten की पावर फाइव किलोमीटर पर सेकेंड। पहली बात तो आप ये समझें कि ये है किलोमीटर पर सेकेंड और हमारा यूनिट क्या होता है, मीटर पर सेकेंड। तो सबसे पहले हम यहाँ पे इसका सोल्यूशन कैसे करेंगे, इजी सा है, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। हम शुरुआत करेंगे यहाँ से कि देखिए speed of light, speed of light, ठीक है, इन एयर, पहले तो एयर का लिखते हैं, वो है three into ten to the power eight metre per second. दूसरा speed of light in glass, वो है two into ten to the power five, जो दिया हुआ है वो है किलोमीटर पर सेकेंड। अब बात ये है कि एक किलोमीटर में हमारे थाउजेंड मीटर होते हैं, इस वजह से यहां लिखूंगा टू इंटू टेन की पावर फाइव, किलोमीटर की जगह पर मैं लिख दूंगा थाउजेंड मीटर और नीचे सेकंड ही रहना चाहिए, इसलिए कोई चेंज नहीं करूंगा। ये आ गया टू इंटू टेन की पावर फाइव इंटू ये थाउजेंड है ना, इसको चाहूँ तो टेन की पावर वन टू थ्री जीरोज है तो मैं थ्री जीरो ऐसे लिख सकता हूँ मीटर पर सेकेंड। इसके बाद ये है बेस सेम, तो पावर ऐड हो जाएगी, मतलब टू इंटू टेन की power eight metre per second finally मुझे मेरा कन्वर्जन करके मिल गया है। अभी कहते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इसका निकालना है ग्लास का, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अगर कहता है ग्लास का निकालना है तो ऑटोमेटिकली मतलब है विद रिस्पेक्ट टू एयर है। तो स्पीड ऑफ लाइट, ठीक है, फॉर्मूला क्या है, speed of light in air divide by speed of light in glass.
तो ये एयर ऊपर है तो इसलिए ऊपर न्यूमरेटर में एयर ही आएगा, ठीक है, और नीचे डिनोमिनेटर में ग्लास आएगा। तो बेटा ये हो जाएगा आपका three into ten to the power eight metre per second, और नीचे आएगा बेटा आपके पास two into ten to the power eight metre per second. Metre per second आपका कैंसिल हो जाएगा, टेन की पावर एट, टेन की पावर एट कैंसिल है, तो थ्री बाई टू आंसर है, नहीं तो वन पॉइंट फाइव आपका डेसिबल में आएगा। यूनिट कोई मत लगाना क्योंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का कोई यूनिट नहीं होता, ठीक है, परफेक्ट रेशियो है तो आप इसको नहीं करेंगे। आई होप, uh, ये समझ में आ गया किस तरीके से आपने करना है, है ना। अब हम बात करते हैं नाइन्थ की। अब वो कहते हैं कि draw the diagram given below and clearly show the path taken by the emergent ray. वैसे तो देखो इतना मुश्किल है नहीं है, आपने इसमें दो बातों का ध्यान रखना होता है। सबसे पहले जब कभी भी आपको ऐसा क्वेश्चन आए, पहले ना एंगल ऑफ इंसिडेंस ध्यान से बना लिया करो। Angle of incidence, angle of incidence जो है वो इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच का एंगल होता है। अब यहाँ पे 45 दिया है तो इसका मतलब ये ऑटोमेटिकली कितना हो गया, 45 डिग्री हो गया आपका। उसके बाद रे को बेंड करेंगे टुवर्ड्स द नॉर्मल, एरो लगाना मत भूलना प्लीज। और उसके बाद आएगा bend away from the normal like this. इसके आगे डॉटेड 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 ऐसे शो कर देना, ये लेटरल डिस्प्लेसमेंट होगी दोनों की। और अगर ये 45 है तो एंगल ऑफ इमरजेंस भी आपका 45 डिग्री होना चाहिए। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जिन बा-, जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए, अदरवाइज गलती हो जाएगी, ठीक है। तो ये एंगल ऑफ इमरजेंस ई है आपका। बाकी आपके लिए मैंने प्रॉपरली यहाँ शो करके दे दिया हुआ है। अब यहाँ पे क्या है ना, एक बात थोड़ा सा मैं चेंज जरूर करूंगा। मेरा मानना है कि आप ये वाला आपका 45 होना चाहिए, सिमिलरली ये वाला भी आपका 45 होना चाहिए। इस बात का थोड़ा ध्यान रखना, बाकी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। अब बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 10 की। कहते हैं कि a ray of light passes from water to air, how does speed of light change. देखिए वाटर टू एयर, ये ऑप्टिकल डेंसर मीडियम है और ये आपका रेयरर मीडियम है। तो जब डेंसर से रेयर रे ऑफ लाइट जाती है तो स्पीड जो है ना बेटा हमेशा आपकी इंक्रीज करती है। फिर कहता है कि which colour of light travels fastest in any medium except air. तो मैं बताया तो बेटा विबग्योर में से, विबग्योर इनमें से जो वेवलेंथ है ना लाइट की, वो वॉयलेट से इंडिगो इंक्रीज, वॉयलेट से रेड की तरफ जब हम जाते हैं तो इंक्रीज होती है। और अगर आपको याद हो, मैंने बड़ा क्लियरली आपको बताया था कि V is equal to F lambda होता है, फ्रीक्वेंसी में कोई फर्क नहीं पड़ता। तो स्पीड और वेवलेंथ ये दोनों डायरेक्टली होते हैं, मतलब जिसकी वेवलेंथ ज़्यादा होगी ऑटोमेटिकली उसकी स्पीड भी ज़्यादा होगी। और इसी वजह से हमारे विबग्योर में से जो रेड कलर होता है ना बेटा, रेड कलर है ना, उसकी वेवलेंथ ज़्यादा होने की वजह से उसकी जो स्पीड है वो भी ज़्यादा होगी। बाकी देखो ये प्रॉपरली आंसर आपको दिया हुआ है, आई होप आपको समझ में आ जाएगा। फिर कहता है कि light passes through a rectangular glass slab and through a triangular glass prism, in what way does the direction of the two emergent beam differs and why. देखिए पहली बात, अगर मैं ग्लास स्लैब की बात करता हूं तो हमने हमेशा देखा है कि जो एमर्जेंट रे होती है वो इंसिडेंट जो लाइट है उसके हमेशा पैरेलल में होता है। अगर आपको मैं एक रफ सा डायग्राम बना के दिखाऊं तो रफ से डायग्राम में मैं ये समझा सकता हूं कि ये रे आ रही है, ठीक है, ये बेंड करता है टुवर्ड्स द इसके, और उसके बाद फाइनली एमर्जेंट रे बाहर निकलता है। अब ये रे और ये रे ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल होते हैं, आई ई के बराबर होता है ऑलवेज, आई ई के बराबर होता है ऑलवेज। लेकिन अगर मैं एक, एक ट्रायंगुलर प्रिज्म के बारे में अगर मैं बात कर रहा हूं तो भाई इसमें थोड़ा सा अलग होता है। इसमें क्या होता है कि ray of light after refraction हमेशा बेंड करता है towards the base of the prism, पहली बात। और आई ई के बराबर जरूरी नहीं है कि होगा, वो एक ही एंगल ऑफ डेविएशन में ऐसा करता है जिसको एंगल ऑफ मिनिमम डेविएशन कहते हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट आई और ई हमेशा आपका डिफरेंट ही रहता है। तो ये दोनों आपस में पैरेलल होते हैं, ये बिल्कुल पैरेलल नहीं होते आपके, ठीक है। ये बेंड करता है टुवर्ड्स द बेस एरिया। और ऐसा क्यों हो रहा है बेटा? स्ट्रक्चर की वजह से। अगर आप देखिए ये ट्रायंगल है और अगर मैं इसको बीच में से काटूं तो बिल्कुल आपको ऐसा दिखेगा जैसे कि दो ट्रायंगल्स को आपस में मिला के ऐसा किया गया है। तो इसका जो स्ट्रक्चर है वो उसकी वजह से इस तरह से हमें दो डिफरेंट, आ, बिहेवियर जो है इमरजेंट रे के दिखाई देते हैं। बाकी बेटा ये देखो, ये आपका मैंने यहाँ पे आंसर दिया हुआ है और यहाँ पे लिखा हुआ मैंने प्रॉपरली कि एक रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब की बात करूँ तो जो एमर्जेंट रे है वो पैरेलल होता है इंसिडेंट रे के, but they are not along the same line, बिल्कुल नहीं होते। लेटरल डिस्प्लेसमेंट मैंने बताया था होता होता उनके बीच में, लेकिन एमर्जेंट रे प्रिज्म की अगर बात करूँ तो वो पैरेलल होते ही नहीं है, ठीक है ना। तो आई होप ये आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा किस तरीके से और क्यों ऐसे लिखा गया है। हाँ, ये क्वेश्चन काफी अच्छा क्वेश्चन है। कहता है कि a ray of light moving from rarer medium to a denser medium and strikes a plane mirror, ठीक है, at an angle 90 degree to the direction of the ray. ये 90 डिग्री पे स्ट्राइक यहाँ पे कर रहा है, मेक सेंस।
कहता है copy the diagram and mark the arrows to show the path of the ray of light after it is reflected from the mirror. कुछ नहीं करना था, अगर एक रे ऑफ लाइट आपकी नॉर्मली फॉल करती है किसी मिरर पे, तो हमने पढ़ा हुआ है कि ये उसी पाथ से रिफ्लेक्ट बैक कर जाएगा जिस पाथ से वो आया है। तो रे ऑफ लाइट जब नॉर्मली फॉल करता है तो टकरा के उसी पाथ से वापस चले जाता है। ये, ये आपने ऐसे शो करना था इसके ऊपर। नेम द प्रिंसिपल, इसको कहते हैं प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी, ठीक है, जिसके बेसिस पे आप, आप ये मतलब जो है एरोज जो है ऐसे बना रहे हो। बाकी देखो आपके सामने बेटा ये रहा, प्रॉपरली बना के दिया हुआ है। आप इसको जब पेपर में बनाओगे तो इसको प्रॉपरली बनाना बेटा, एरो की गलती मत करना। अगर आपने एरो गलत कर दिया तो ये पूरा क्वेश्चन <laughs> जितना मर्जी आपने ठीक किया वो सारा गलत है आपका। एरो प्लीज जरूर डालना ध्यान से, ठीक है। बाकी प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। क्वेश्चन नंबर 13 की बात करते हैं। कहते हैं कि the refractive index of glass with respect to air is 1.5। So what is the value of the refractive index of air with respect to glass? फिर से वही बहुत ज्यादा सिंपल है, मैं आपके लिए यहाँ अलग से इसको करके दिखा देता हूँ। देखिए refractive index of glass with respect to air ये हो गया बेटा आपका 1.5, ठीक है। इसको मैं थ्री बाई टू भी लिख सकता हूँ। अब वो कह रहा है कि refractive index of air with respect to glass क्या होगा। बेटा इसको हम प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी से ही आ, इसका आंसर निकाल सकते हैं कि जो जी म्यू ए है वो actually 1 upon mu G A होता है। मतलब ये कि ए म्यू जी का रेसिप्रोकल अगर ले लूं तो वो जी म्यू ए बन जाएगा। दोनों को पढ़ने का तरीका आपको आना चाहिए। ये है refractive index of glass with respect to air और ये है refractive index of air with respect to glass. तो मतलब आपने सिर्फ रेसिप्रोकल लेना था, तो ये टू बाय थ्री आपका यहाँ आ जाएगा और टू बाय थ्री मतलब हो गया जीरो पॉइंट सिक्स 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 चलता रहता है, तो आप अप्रोक्सीमेटली इसको लिख सकते हो 0.67, क्योंकि इसके बाद वाला जो 6 है ना 5 से बड़ा है, तो जब इसको हटाऊंगा तो इस पर 7 आ जाएगा, तो 0.67 जो है आपका यहाँ पे आंसर आ जाता है। अच्छा, फिर वो कहता है कि a ray of light is incident as a normal ray on the surface of the separation of the two different media. What is the value of angle of incidence in each in this case? तो बहुत सिंपल है यार, अगर एक ray of light normally fall करती है ना किसी भी सरफेस पे, काफी बच्चों का ये मन में आता है कि सर इस पे एंगल ऑफ इंसिडेंस 90 डिग्री बन जाएगा, बट वो गलत है। हमें हमेशा एंगल नॉर्मल के साथ देखना होता है, और क्योंकि नॉर्मल हमेशा ऐसे बनता है तो इसलिए जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है वो हमारा 0 डिग्री होगा, ठीक है। तो ये इसका आंसर है, बाकी यहाँ पे आपके लिए सॉल्व करके मैंने दिया हुआ है।
ठीक है जी, अब आया था next, ray of light incident at an angle of incidence I passes through an equilateral glass prism such that the refracted, the refracted ray inside the prism is parallel to the base. बस बात ही खत्म हो गई। रिफ्रैक्टेड रे क्योंकि पैरेलल है बेस के, एंड जो emerge and emerges from the prism at an angle of emergence E. So how is the angle of emergence E related to the angle of incidence I? Answer बहुत सिंपल है, क्योंकि रिफ्रैक्टेड रे बेस के पैरेलल हो गया है तो ये एंगल ऑफ मिनिमम डेविएशन की कंडीशन है। उस कंडीशन में हमारा आई जो है वो हमेशा ई के बराबर होता है। कहता है what can you say about the value of angle of deviation in such a situation. So in this situation we always have an angle of minimum deviation. तो ये इसका सही आंसर होगा। बाकी देखो बेटा प्रॉपरली यहाँ पे आपको लिख के दिया है, आप एक बार उसको अच्छे से देख लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। चलिए आज की वीडियो का आखिरी क्वेश्चन हम करेंगे। कहते हैं कि, अ, define the term refractive index of a medium in terms of the velocity of light. मैंने आपको बता दिया it is the ratio of the speed of light, uh, in air to the speed of light in a medium. ये तो हो गया पहले पार्ट का आंसर। फिर कहता था ray of light moves from rarer medium to a denser medium as shown in the diagram, बिल्कुल दिख रहा है जी। Uh, write down the number of rays, the number of the ray which represents the partially reflected ray. तो रे नंबर 2 है। क्या होता है ना कि जब कभी भी एक रे ऑफ लाइट किसी एक मीडियम से दूसरे मीडियम में एंटर करता है तो सारी की सारी जो रे ऑफ लाइट है वो रिफ्रैक्ट नहीं हो पाती, कुछ जो लाइट है वो रिफ्लेक्ट हो जाती है, जैसे कि रे 2 आप यहाँ पे देख रहे हो, और यही इसका आंसर हो जाएगा। बाकी देखिए आपके सामने यहाँ पे लिख के दिया है, एंड आई होप आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा किस तरीके से आपने इसका आंसर देना था। ठीक है, तो आज के लेक्चर के अंदर हमने Refraction of Light के जो Previous Year Questions थे वो डिस्कस करने शुरू कर दिए हैं। आने वाली वीडियोस के अंदर इसके सारे Previous Year Question मैं डिस्कस कर दूंगा। क्वेश्चन बहुत ज़्यादा होते हैं इसलिए मुझे मल्टीपल, अ, वीडियोस बनानी पड़ती हैं, क्योंकि अगर एक ही में बनाऊंगा तो वीडियो बहुत बड़ी हो जाती है, तो, अम, आप बोर हो जाएंगे। <laughs> कहने का मतलब ये है एक तरह से, तो इसलिए मैं मल्टीपल, अ, जो वीडियोस इस पर बनाता हूँ। एंड, अ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो please like it, share it and subscribe it. आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.